नाग के 12 आयाम होते हैं, वहाँ 400 मीटर लंबा सापनुमा टीला है, जहां जहां प्रत्याहार हुआ, नाग वहीं रहते थे, अगर आप 5 इंद्रियों से परे के पहलूओं को जानना चाहते हैं, तो आपके आदिशेश को खुल कर चलना शुरू करना होगा, जहां 5 इंद्रिय या फेल हो जाती हैं, वहीं से नाग का काम शुरू होता है, भारत में नाग के 12 आयाम हैं, जिनकी पूजा की जाती है, ये इस प्रकार हैं, अनन्त, वासुकी, शेश, पद्म, कंबाला, कारकोटक, अश्वितारा, धृतराष्ट, संकपाल, कालिया, तकशक, पिंगला, ये हैं वो बारा पहलू, ये बारा पहलू, कैलेंडर के बारा पहलूं से भी जुड़े हुए हैं, वही पहलू, जिनमें लोग सितारों और उन चीजों को पढ़ते हैं, वाकई दुनिया भर की अलग अलग संस्कृतियों में, आप इसके संकेत और प्रमान, संकेतिक प्रमान देख सकते हैं, पिछले बीस हजार सालों में, दुनिया भर में ऐसी कई कलाकृतियां बनी हैं, जिनमें दिखाया गया है कि कैसे सांप ने उन जनजातियों की रहस्यमाई यात्रा में एक महतवपून भूमी का निभाई है, रूस से चीन तक बेशक भारत में, अफ्रिका, मिस्र, ग्रीज, दक्षणी अमेरिका, उत्री अमेरिका हर जगा इसे दर्शाने वाले सांपों के प्रतीक मौजूद हैं, और उत्री अमेरिका में हमने पाया कि ओहायो में 400 मीटर लंबा एक सांप नुमा टीला है, यह आहयो में है, 400 मीटर लंबा, जो कि एक बहुत बड़ी खाई के नस्दीक है, जो या तो किसी छोटे तारे के टक्राने, या उनके हिसाब से जमीन से गैस भटने के कारण बनाए, हमें नहीं पता कि वो कैसे बना, लेकिन एक 400 मीटर लंबा मिट्टी से बना एक नाग, एक टीला, एक सांप नुमा टीला, तो दुनिया भर में अलग-अलग लोग इस नतीजे तक पहुँचे हैं, इसलिए नहीं कि संस्कृतियों ने दूरियां तैकी हैं, हलांकि ऐसा भी हुआ है, पर वज़य वो नहीं है कि ऐसा हुआ है, जिस भी जगा लोगों ने पांच इंद्रियों से परे कुछ समझा है, जहां भी लोगों ने जादातर समय आँखें बंद करके बिताया है, यानि मूल रूप से प्रत्याहार किया है, प्रत्याहार यानि आपने इंद्रियों को खुद में समेट लिया है, जहां जहां प्रत्याहार हुआ है, जहां जहां इंद्रियों को खुद में समेट लिया ग जो विकास के साथ साथ हमारे अंदर बचा रह जाता है और कैसे हम उसे सक्रिय कर सकते हैं और कैसे ये हमें हमारी इंद्रियों की सीमाओं से परेले जाकर हमारे विकास की एक प्रक्रिया बन सकता है। लेकिन विश्णु के साप को शेश कहा जाता है अगर आप ये ना जानते हों आप मेंसे वो लोग जिनको दक्षिन भारत की लोकल भाषाओं में शुरुवाती स्कूली शिक्षा मिली है अगर आप ने पढ़ा है मुझे नहीं पता कि तमिल में क्या शब्द है पर तेलगू और कन्नड में अगर आप मैथेमेटिक सीख रहे हों शेश यानि रिमेंडर मैथेमेटिक में ये एक सामानी चीज़ है शेश तो उसी शब्द को यहाँ प्रयोग मिलाया गया है यानि शेश क्योंकि ये साम या यही नाग उस चीज़ का प्रतीक है जो हमेशा शेश रह जाता है जब एक स्रिष्टी समाप्थ हो जाती है तब कुछ चीज़ें रह जाती है या एक खास मूलभूत पहलू रह जाता है जो एक बार फिर से दूसरी स्रिष्टी में अंकुरित होता है तो ये वही शेश है जिस पर विश्णू विश्राम करते है यानि जब वो विश्राम कर रहे है जब पालन पोशन के लिए कोई स्रिष्टी नहीं है तब वो शेश पर विश्राम कर रहे है वो जो बचा रहे गया है, आदिशेश नाग खुलता है, और समय आगे बढ़ता है, यही इसकी पौरानिक कथा है, इसका मतलब है, यह पिछली स्रिष्टी का जो बचा हुआ हिस्सा है, वो जो बचा रहता है, और जब वो उट ख़़ा होता है, तो उसे आदिशेश कहते हैं, क्योंकि वो सबसे पुराना शेश है जो बचा हुआ है और उठख़़े होने का मतलब है एक नए ब्रह्मान की रचना होने को है तो ये जीवन का एक बहुत गहरा पहलू है जिसे प्रतीकों की मदद से व्यक्त किया गया है तो आज नागरपंचमी या नाकपंचमी है जो कि इन चीज़ों का प्रतीक है श्रावण के महीने के पांचमे दिन ये वही दिन है जो कि उन लोगों के लिए बहुत महत्वण है जो अपनी भौत इकता के परे अपनी इंद्रियों से परे अपने जीवन को भेद कर जानना चाहते हैं ये केवल अनुभव करने की बात नहीं है या आत्म ज्यान की या मुक्ति पाने की बात नहीं है ये जानने के बारे में है अगर आप जानना चाहते हैं तो शायद हर कोई जानना नहीं चाहता जो कि ठीक है कुछ लोग बस मुक्त हो जाना चाहते हैं उनको जानने से कोई मतलब नहीं है वो भी ठीक है पर वो जो जानना चाहते हैं उनके लिए उनके अंदर विकास की प्रक्रिया का ये शेश रहने वाला पहलू बहुत-बहुत महत्वपून है नहीं तो ये वाकई काम नहीं करता चाहे आप सापों के प्रतीक को समझें या न समझें लेकिन आपको उस आयाम में जान डालनी पड़ेगी आपके आदिशेश को खुल कर चलना होगा अगर आप पांच इंदरियों से परे के पहलूं को जानना चाहते हैं वो पहलू जो भौतिक प्रकृती से परे हैं नाग उस आयाम को दर्शाता है जिसका बोध इंदरियों द्वारा नहीं किया जा सकता यही कारण है कि योग सुन्सकृती में नागों पर सबसे ज़ादा ध्यान दिया जाता था देखे आदियोगी अपने गले में एक नाग को धरन किया करते हैं क्योंकि यह आपके उस पहलू को दर्शाता है जहां आप किसी चीज को समझ पाते हैं जबकि आपकी इंदरिया नहीं समझ पाती जहां पांचों इंदरिया फेल हो जाती हैं वहां नाग का काम शुरू होता है